राजस्थान में सात सीटों पर होने वाले विधानसभा उपचुनावों में नामांकन प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। बीजेपी और कांग्रेस ने जहां अपने अपने प्रत्याशियों पर भरोसा जताते हुए किसी के भी साथ गठबंधन नहीं किया है, तो वहीं आरएलपी, बाप और निर्दलीय भी मैदान में डटे हुए हैं। चाहे ये उपचुनाव हो रहा है, लेकिन राजस्थान की राजनीति में इस समय हवाओं की बात की जाए तो ऐसा लग रहा है कि मुख्य विधानसभा के चुनाव यहां पर हो रहे हैं और सरकार किसकी बनेगी इसकी जद्दोजहद जारी है, क्योंकि बीजेपी और कांग्रेस के दिग्गजों की साख इन चुनावों पर टिकी हुई है। विधानसभा चुनाव में जीत हासिल करने के बाद सरकार बनाने के बाद सीएम भजनलाल शर्मा के सामने पहली चुनौती लोकसभा चुनाव थी, जिनमें उनको मुंह की खानी पड़ी। तो अब सात सीटों पर हो रहे उपचुनाव उनके लिए दूसरी चुनौती है जो आलाकमान के सामने उनके कद को तय करेगी। तो वहीं विधानसभा चुनावों में हार के बाद लोकसभा चुनावों में जीत के बाद कमबैक करने वाले कांग्रेस के कई ऐसे दिग्गज हैं जिनकी साख भी दांव पर लगी हुई है। लेकिन इन सबके बीच एक चेहरा फिर से कांग्रेस में गुम है और वो चेहरा है Sachin Pilot का। देखिए, सात सीटों पर होने वाले इन उपचुनावों में दौसा और देवली उनियारा की ऐसी सीट है जिसको Sachin Pilot के गढ़ के रूप में माना जाता है कि Sachin Pilot यहां पर खड़े हो गए, वहीं पर जनता है वह उनके पीछे खड़ी हो जाएगी और जिस प्रत्याशी का उन्होंने नाम लिया वो जीत हासिल करेगा। लेकिन नामांकन सभाओं में Sachin Pilot की अनुपस्थिति अब कहीं ना कहीं कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के साथ ही जनता के मन में भी खटकने लगी है। पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा और पूर्व सीएम ashok gehlot तो पहुंचे, लेकिन जनता की नजरें ढूंढती रही Sachin Pilot को। जनता के बीच में एक ही कयास था कि Sachin Pilot कहां है। हालांकि जब उपचुनाव में सातों सीटों पर प्रत्याशियों के नामों की घोषणा होने से पहले जब नाम फाइनल किए जा रहे थे, उस समय वॉर रूम में मीटिंग में तमाम जो लोग थे, कांग्रेस के पदाधिकारी थे, जितने भी दिग्गज थे, वह मौजूद थे, लेकिन नदारद थे Sachin Pilot. पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि Sachin Pilot विदेश दौरे पर गए हैं, इसलिए उनसे फोन पर चर्चा की गई है। अब नामांकन प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, लेकिन Sachin Pilot कहीं नजर नहीं आए। ऐसे में एक बार फिर से राजस्थान की सियासत में Sachin Pilot की जो अदावत की दो चार साल पहले की बातें हैं वो फिर से उभरती हुई नजर आ रही है। तो वहीं ashok gehlot की अगर बात की जाए तो ashok gehlot लोकसभा चुनाव में सिर्फ अपने बेटे वैभव गहलोत के जीत के लिए तमाम प्रयास करते हुए नजर आए, तो अन्य पदों पर उन्होंने दिलचस्पी नहीं दिखाई थी। लेकिन ashok gehlot एक बार फिर से समझ चुके हैं कि जनता के बीच जाना ही होगा और अब उपचुनावों में एक बार फिर से ashok gehlot सक्रिय नजर आ रहे हैं। ऐसे में ashok gehlot की सक्रियता, sachin pilot की दूरी फिर से राजस्थान की राजनीति में थोड़ी चर्चाओं का विषय है। ऐसे में अब देखना होगा कि उपचुनाव में क्या sachin pilot पूरे तरह से कटे हुए नजर आएंगे या फिर अंत में जिस हिसाब से sachin pilot मास्टर स्ट्रोक मारे जाने के लिए जाने जाते हैं, क्या वह अंत में आकर कोई खेला करेंगे? आप देखते रहिए The Nagari Media। मैं हूं ललित वर्मा।